साथियों, संसदिय लोकतंत्र में, आज का दिवस गवरों में है, यह वैभव का दिन है आजादी के बाद, पहली बार, हमारी अपनी नई संसद में, यह सपत समारों हो रहा है अब तक यह प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती थी आज के इस महत्वपुन दिवस पर, मैं सभी नवनिर्वाचीत सांसदों का, रुदय से स्वागत करता हूँ सबका अभिनंदन करता हूँ और सबको अनेक अनेक शुप कामनाई देता हूँ संसद का ये गठन भारत के सामान ने मानवी के संकल्पों की पूर्ति का है नए उमंग, नए उत्सा के साथ नई गती, नई उचाई प्राप्त करने के लिए ये अत्यंत महत्वपुन आउसर है स्रेष्ट भारत निर्मान का विक्सिद भारत 2047 तक का लक्ष ये सारे सपने ले करके ये सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुणाव बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरोमे तरीके से संपन होना ये हर भारती के लिए गर्व की बात है एक सो चालीस करोर देश वाजशों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोर से जादा मददाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया ये चुनाव इसलिए भी बहुत महत्वपूर बन गया है कि आज़ादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और ये अवसर साट साल के बाद आया है ये अपने आप में बहुत बड़ी गवरोपूर न घटना है साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कारकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है उसकी नीतियों पर महर लगाई है जनता जनारदन के प्रति उसके समर्पन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वाश्यों का रदे से आभार व्यक्त करता हूं गत दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थाबित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ लेकर के मा भारती की सेवा करें एक सो चालिस करोर देशवाजों की आशा आकांच्छाओं को परिपूर्ण करें हम सब को साथ लेकर के चलना चाहते हैं सब को साथ लेकर के सम्विधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मेनेओं को गती देना चाहते हैं अठारवी लोकसभा में हमारे लिए खुशी की बात है कि युवास सावसदों की संख्या अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांस्कृतिक विरासत से जो परिचीद है उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म, कर्तव्य और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे यहां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुप संकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पित है जो लोग भारत की लोकतांत्री परमपराओं पे निष्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के संविधान को पूरी तरह नकार दिया गया था संविधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोक तंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था एमर्जंसी के ये 50 साल इस संविधान की रक्षा करते हुए भारत के लोक तंत्र लोक तंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो 50 साल पहले की गई थी और लोक तंत्र पे काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन तलोक तंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्दिश दिशा के अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाचों को विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाचों का अज विश्वाद दिलाता हूँ कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा महनत करेंगे हम परिणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देखर के आगे चल दा है मानिया सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षा है मैं सभी सांसदों से आगरे करूंगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान नागरीकों की विपक्ष्टे नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूं कि विपक्ष उस पे खरा उतरेगा साथियों सवधन में सामान ने मानवी की अपेक्षा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नकरे होते रहें ड्रामा होते रहें डिस्ट्रमंस होता रहें लोग सब्स्टंस चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं देश को एक अच्छे विपक्ष की आवश्यक्ता है जिम्मेबार विपक्ष की आवश्यक्ता है और मुझे पक्का विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विश्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सबका दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करोण नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानव जात की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सोचलीस करोड नागरिकों परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारवी लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियो मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक अनेक अपिक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नया दाईत्व दिया है उसको बक्खुबी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत बहुत धन्यवाद सात्यों हुआ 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 हुआ